यह घटना 1999 के आसपास की है। दिल्ली में रहने वाले हमारे एक दूर के रिष्टेदार पहली बार हमारे गाव जगनपुरा में अपने एक नसदी की रिष्टेदार के घर पर आए। पर वहां उनका मन नहीं लगता था। रिष्टेदार अपने व्यवसाय में व्यस्त रहते और उनकी पतनी अपने छोटे छोटे बच्चों में। वे वहां किससे और कितनी देर बातें करतें। उनके यहां जाने में जानबूच कर देर करते थे और हमारे यहां बैठकर बातें करते रहते थे। बड़े गप्पी थे वो, अक्सर वे हमारे घर पहुँच जाते थे और घंटे दो घंटे गप्षप करने के बाद खाना खाकर ही लोटते थे एक दिन शाम को पहुँचे तो इधर उधर की बात होते होते भूत प्रेत पर जाकर रूप गई भूत प्रेत का नाम सुनते ही उन्होंने अपनी शौरे गाथाएं सुनानी शुरू की फलाने जगह में भूत के भय से जाने से लोग डरते हैं मैं वहां रात भर रहा फलाने जगह पर ये किया वो किया और हम सभी उनके हिम्मत के आगे नतमस्तक थे मेरी मम्मी ने एक दो बार रात के समय इस तरह की बातें ना करने की याद भी दिलाई पर वो नहीं माने नहीं चाची जी भूत प्रेत कुछ होता ही नहीं है वैसे ही मन का वहम है ये और ना जाने कहां कहां के ऐसे वैसे किस से सुनाते ही रहे उस दिन खाते पीते कुछ अधिक ही देर हो गई थी रात के ग्यारह बच गए थे गाव में काफी सन्नाटा हो जाता है उस घर के छट से आवाज दे दे कर बच्चे बार बार बुला रहे थे सामने के रास्ते से जाने से कई मोर पढ़ने से उनका घर हमारे घर से कुछ दूर पढ़ जाता था पर खेत से होकर एक शाटकट रास्ता था हम लोग अकसर उसी रास्ते से जाते आते थे उन्होंने भी उस दिन उसी रास्ते से जाने का निश्चय किया पीछे के दर्वाजे से उन्हें भेजकर हम लोग दर्वाजा बंद करके अंदर अपने अपने कामों में लग गए अचानक मेरी छोटी बेहन के दिमाग में क्या आया छट पर जाकर देखने लगी कि वे उनके घर पहुँचे या नहीं अंधेरा काफी था मेरी बेहन को कुछ भी दिखाई नहीं दिया वह छट से लोटने वाली ही थी कि उसे महसूस हुआ कि कोई दोड़ कर हमारे बगान में आया और सामने नीम के पेड़ के नीचे छुप गया मेरी बेहन ने पूछा कौन है उनकी आवाज आई मैं हूँ आप चाचा जी के यहां गए नहीं खेत में कुएं के पास कोई बैठा हुआ है गाव में रात के अंधेरे में चोरों का ही आतंक रहता है उनकी इस बात को सुनकर हम लोगों को चोर के होने का ही अंदेशा हुआ जल्दी जल्दी पिछवाडे का दर्वाजा खोला गया पूछने पर उन्होंने हमारे अंदेशे को गलत बताते हुए कहा आने वाला डीजल पंप रखा है और उसमें ही दो लाल बत्तियां जलती है जब उन्हें यह बात बताया गया तो उन्होंने एकदम से जहेंप कर कहा ओह हम तो उससे डर खा गए बेचारे कर भी क्या सकते थे इस डर खानी की कहानी ने तुरंत बखानी गई उनकी निडरता की कहानियों के पोल को खोल दिया था फिर थोड़ी ही देर बाद वे चले गए और हमारे घर के माहौल की तो पूछिये मत हम लोगों को तो बस हंसने का एक बहाना मिल गया था वैसे कुछ कुएं सच में शापित होते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब